आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone Let's discuss the question बच्चे सवाल में हमसे कह रहा है जिस प्रकार से B, I, M, N, C, K, P, R से रिलेटेड है तो सेम उसी प्रकार से C, U, R, D किस से रिलेटेड होगा आई देखते बच्चे Question को कैसे solve करना हमारे पास Question में क्या given है B, I, M, N का relation दिया गया है बच्चे C, K, P, R से और हमको पता किस का करना है C, U, R, D किस से रिलेटेड होगा ये पता करना है हमारा सबसे पहला काम क्या हो है बच्चे, इन सारे letters की Positions को लिख लें फिर relation देखें B, 2, I, 9, M, 13, N, 14 T, 3, K, 11, P, 16, R, 18 T, 3, U, 21, R, 18, D, 4 और बच्चे, relations का पता करें तो कहीं न कहीं देखें तो first letter से first को relate करें तो यहाँ पर क्या देख रहे हैं बच्चे इसर क्या हो रहा है प्लस का one हो रहा है और आगे देखें 9 से अगर हम बच्चे 11 पे गए तो यहाँ पर क्या हो रहा है प्लस का 2 हो रहा है और आगे देखें 13 से अगर हम बच्चे 3 letter को रिलेट करें तो यहाँ पर 13 में plus 3 करेंगे तो बच्चे क्या हो रहाए 16 हो रहा है 14 सेルク त्यूंसे रिलेट करते है छो फॉर्थ letter को 4th letter से तो यहाँं पर क्या तेकनिव को मिला है पिचे यहां पर प्लस नफोर हो रहा तुक्षी कैनल दील स्प्लास वघ्लस तूर दीडिरी प्लस वह को 7 प्लस जूर पोर पर ओवलब तो इंट राता है क्षिए प्लस टो थम्ति टील क citrus प्लस थी टुनतिमीन 159 पर कौन सेता है बच्चे ही, 4 प्लस 4, 8 और 8 पर कुना चाहिए आता है D, H आंसर क्या होने वाला बच्चे है महले पास D, W, U, H A option is the correct answer, thank you